मैं तो मानता हूँ जानकारी का अभाव होगा जानकारी का अभाव है तो भी ठीक नहीं है और राद नीती है मनेवर तो बहुत लुख़त है मनेवर कई सारे राज्यों ने इसका उप्योग भी किया है और परिणाम भी आ है और इस अल्ली वर्निंग सिस्टिम के तहट मैं आज सदन को बताना चाहता हूँ 23 तारिक को ही मेरे ही अनुमोदन से 9 एंडी आरेप की टीमे केरल के लिए लड़वाना हो गई थी कि वहाँ लेंड स्लाइड आ सकता है भारेश सरकार ने 9 एंडी आरेप की टीमे विमान से वहाँ भेजी मैं पूछ सकता हूँ माने वर इतना मुझे पूछते हैं सारे लोग केरल सरकार ने क्या किया अनि अनधीको लोग रह रहे थे नहीं रहे रहे थे मगर वलरेवल सिचुएशन तो थी इनको सिफ्ट किया गया क्या क्यूं नहीं किया गया क्यूं रोकता था और सिफ्ट किया तो मरे कैसे सिफ्ट पहले नहीं किया गया है बाद में किया गया है जितना बोलोगे उतना किसे बात के तो मैं सांती से यहां बैटको सुनने ही आया है मैं आज आज आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि अल्ली वर्निंग सिस्टिम नरेंद्र मोदी जी 2014 में प्रदान मंत्री बने 2016 से यह प्रोजेक्ट चालू हुआ और 23 तक दुनिया की सबसे आधूनिक अल्ली वर्निंग सिस्टिम कहीं पर है तो भारत हूं और इसका साथ दिन पहले साथ दिन पहले इसका अनुमान देने वाले चार ही देशे उसमें से एक भारत है मगर उसको पढ़ना पड़ता है डिमांड करने से कुछ नहीं होता मानेवर जो उन्होंने कहा कि वह डिजास्टर के पैसे रिलीज करने का राज्य के साथ पास अधिकार नहीं है वो गलत है मानेवर मैं इसकी भी स्पष्टा करना करते चाता हूं कि सदन का रेकोर्ड साफ रहना चाहिए स्दी आरेफ में 10% रासी कोई भी राज्य अपने हिसाब से अपनी गाइडलाइन से इस्यू कर सकता है और 100% रासी भारत सरकार की जो गाइडलाइन इस्यू हुए है गाइडलाइन इस्यू के किसी भी परमिसन की भारत सर सिरकार की जरूरत नहीं है गाइडलाइन को सिर्फ फॉलो करना है मगर जो ये डिजास्टर के पैसे हैं और कोई हेड के अंदर तो खर्च नहीं हो सकते हमें इतना तो चेक एंड बैलेंस रखना पड़ेगा तो फिर भी 10% खर्च तो डिजास्टर के नाम से कुछ भी आप करे कोई नहीं पूता है 90% 90% खर्च आप गाइडलाइन के हिसाब से डिजास्टर के लिए बारत सिरकार की कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं और बंगाल का भी कहा मनने वर डिटेल स्टेटमेंट नित्यानुन जी पढ़ेगी मैं स्ट्रक्चर स्टेटमेंट नहीं दे रहा मने वर बंगाल का भी कहा हमने 6244 करोड रुपया 14-24 तक बंगाल के एप्रू किये हैं और जीस प्रकार से इनके खर्च का हिसाब आता है इस हिसाब से रिलीज होते हैं उसमें से 4619, 4619 करोड रुपया हमने रियम्बर्स कर दिया है मगर वहाँ थोड़ा प्रॉब्लेम है हि एकाउंट देना पड़ता है तो सरकार है कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है सरकार के कुछ रूल्स होते है रेगूलेशन होते हैं अकाउंटिंग सिस्टीम होती है एजी का ओडिट होता है हम किसी को नहीं मानेंगे ते थोड़ी तकलिफ आएगी मगर दिरे दिरे आदत पड़ रही है इंप्रूमेंट आया है इसलिए 6244 में से 419 करोड रुके इनका रिलीज हो चुका है और मैं फिर से कहना चाहता हूं मानेवर अर्ली वर्निंग सिस्टीम दी गई थी इसलिए 23 तारिक को हमने एंडी आरेप की नो बटा लेने वहाँ पर एक सकना नो बटा ल लेने उतरने से भी एलर्ट अगर हो जाते तो काफी कुछ बच जाता वगर मैं किसी पर दोसार उपन नहीं करना चाहता हूं यह समय है केरल की सरकार के साथ खड़ा रहने का और जोन लोग उनकी हानी हुए उनके साथ खड़ा रहने का मैं सदन को विश्वास दिलाना चाहत हूं इरिस्पेक्ट्व पार्टी पॉलिटिक्स नरेंद्र मोधी सरकार केरल की जनता और केरल की सरकार दोनों के साथ चट्टान की तर खड़ी रहेगी किसी को संसे रखने की ज़री हुए